पचास रुपये लीटर का अगर किसी गोपालक से दूध लेते हो और आपको पैंतालीस रुपये लीटर में आपको ये पता नहीं वो कैसा दूध दे रहा है, तो आप उससे दूध बंद कर लोगे और पाँच रुपये के लिए आप दूसरे से दूध ले लोगे, लेकिन आप वहाँ पे जाके आप लाखों रुपए दान दे के आ जाते हो। नमस्कार, जय गौ माता, राम राम मित्रों, कैसे हैं आप सब? मित्रों, आज का एक ज्वलंत मुद्दा है हम सनातनियों के लिए। सबसे बड़ी बात तो हम हिंदुओं के लिए हमें खुद को इंट्रोस्पेक्ट करने की ज़रूरत है, हम आत्ममंथन करने की ज़रूरत है। हम गौ सेवा के लिए या कहूँ तो एक हिंदू धर्म या सनातन के उत्थान के लिए हम एक जो धर्म के प्रति, जैसे कोई भी आप, मैं हालांकि किसी मंदिर का उस प्रकार से विरोधी नहीं हूँ, अगर मेरी बातें आपको लगे कि भाई इस प्रकार से आप मुझे जज करें कि भाई मैं आगे जो कहने वाला हूँ उसे आप मेरे को विरोधी मान ले कि भाई मेरे हिसाब से मंदिरों में आप दान दे, आपको सामर्थ्य दिए भगवान ने, जरूर दान दे, लेकिन ये सोचे कि आजकल देखे आप जितने भी बड़े मंदिर है वो सरकार के कब्जे में है, तो हालांकि सरकार पैसे ले रही है तो सरकार का पैसा भी आप देश में अस्सी प्रतिशत सनातनी है तो वो भी आपके भले के लिए लग रहा है, वो ठीक है, आपकी भावना आप दे रहे हो, आपका पैसा है। लेकिन मेरा मतलब एक प्रश्न उन मंदिरों से है जो बड़े-बड़े मंदिर है और जो सार्वजनिक प्रन्यास बने हुए, जो ट्रस्ट बने हुए, जैसे हमें बहुत बार क्या होता है, कई बार गायें, जैसे अभी लंपी रोग आया था कुछ महीनों पहले, लंपी से काफ़ी गायें मरी, लेकिन उसमें क्या है ना, हमारे मतलब एक बड़े दुख के साथ कहना पड़ता है कथावाचकों से, मैं सबसे नहीं कहा, अच्छे लोग भी होंगे अगर कर, कर रहे हैं, और ज़्यादातर जो हमारे हिंदुओं के मंदिर है उनके पास अरबों खरबों रुपए का भंडार बढ़, लेकिन किसी ने एक रुपए की मदद करने की चेष्टा नहीं की। हालांकि अपने क्षेत्र में किसी मंदिर ट्रस्ट वगैरह ने की है किसी संस्था के माध्यम से या जो भी kathavachak ने, तो उनको मैं नमन करता हूँ, वो नाराज न हो कि ऐसा नहीं कि सब पे मैं आरोप लगा रहा हूँ, लेकिन आप अपने आसपास देखें ज़्यादातर नहीं करते। और मैं अपने Rajasthan की बात बताऊँ तो ज़्यादातर जो मंदिर है, बड़े जो मंदिर है वो निजी ट्रस्ट बने हुए हैं। निजी ट्रस्ट यानी कि वो बिल्कुल आ, उसमें उस मतलब उनके जो परिवार से संबंधित लोग हैं वो है, तो उनको एक बहुत बड़ा दान मिलता है और वो आपस में बंदर बांट करके खा जाते हैं। और उसको वो अगर जैसे कई मंदिर अच्छे धर्मार्थ चलाते हैं, गोवंश के लिए चारा है या और भी कई स्कूल वगैरह जो भी है एनजीओ चलाते हैं, तो वो अच्छी बात है। लेकिन ज़्यादातर मैंने देखा है, मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है, आप खुद भी मेरी बात से सहमत होंगे और अपने आसपास देखते भी होंगे, तो ऐसे मंदिरों को, ऐसे कथावाचकों को आप क्यों देते दान? हमारी माताएं बहनें सबसे बड़ी इसके लिए उत्तरदायी है। मैं मेरी उनसे नाराज़गी और प्रश्न ये भी है साथ में, कई बार क्या होता है कि अरे मैं तो कथा में भाग लेने गई और फलाने मंदिर गई, सौ रुपये डाल दिए, सौ रुपये का क्या है? ये आपके सौ सौ रुपये की वजह से है ना भ्रष्टाचार बढ़ रहा है, और उस सौ की वजह से आप एक गौ हत्या के जिम्मेदार हो। वो सौ रुपये आप अपने आसपास किसी गोपालक को मदद क्यों नहीं देते हो? आप पचास रुपये लीटर का अगर किसी गोपालक से दूध लेते हैं और आपको पैंतालीस रुपये लीटर में आपको ये पता नहीं वो कैसा दूध दे रहा है, तो आप उससे दूध बंद कर लोगे और पाँच रुपये के लिए आप दूसरे से दूध ले लोगे, लेकिन आप वहाँ पे जाके आप लाखों रुपए दान दे के आ जाते हो। तो मेरे कहने का मतलब ये है मित्रों कि आज के समय में जो कोई भी kathavachak है, जो करोड़ों में खेल रहा है अपनी वो कथा ऑर्गेनाइज करवा के और बड़े बड़े उपदेश दे रहा है, लेकिन वास्तव में धरातल पे कुछ नहीं कर रहे। ऑनलाइन अपने सोर्सेज के माध्यम में आप उसका प्रोफाइल चेक करें, आप उस मंदिर के ट्रस्ट का प्रोफाइल चेक करें कि वास्तव में उसके जो ये चैरिटी के लिए या gaumata के लिए जिससे वो चंदा ले रहे हैं। कई बार जैसे धार्मिक स्थानों पर जाते हैं, हरिद्वार पुष्कर हर जगह जाते हैं, तो आप देखेंगे घाटों पर बड़े बड़े जो दान के पात्र लगे हुए थे, उस पर लिखा रहे कि गोवंश के लिए चारा का वो फलानी फलानी संस्था, तो आप उसका ऑनलाइन प्रोफाइल चेक क्यों नहीं करते? करें और उसको देखें कि वो क्या प्रकल्प चला रही है, क्या कार्य कर रही है, वास्तव में कार्य कर रही है, तो उसको आप बिल्कुल पचास सौ रुपये कोई बड़ी बात नहीं, आप दान डालें। इसका एक सबसे बड़ा उदाहरण बताऊं, मेरा कड़ा कड़वा अनुभव है आ, कि आ, एक बार मैं एक अपने क्लाइंट्स के साथ में, मैं टूर गाइड भी हूँ, तो क्लाइंट्स के साथ में आगरा से वापस दिल्ली जा रहा था। तो ये मतलब काफ़ी वर्षों पहले की बात है, सात आठ वर्षों पहले की बात है। तो जब मैं एक हुआ यूँ कि कुछ कारणवश क्या है कि बाद में एक्सप्रेस हाईवे ये बाद में बना था जो आगरा दिल्ली के बीच में है, मैं पुराने रोड से जा रहा था जो मथुरा होते हुए जाता है, तो उसमें थोड़ा समय ज़्यादा लगता है। तो उसमें अगर जो मित्र आगरा के आसपास से होंगे या ये इस रूट से गए होंगे कोई भी, तो आपको पता होगा कि आगरा से बाहर निकलते एक जय गुरुदेव का एक मंदिर आता है, जो वाइट मार्बल का बना हुआ अच्छा मंदिर है, बाहर से काफ़ी बड़ा नज़र आता है। तो वो थोड़ा सिमिलर ताजमहल की जैसा दिखता है। तो क्या होता है कि फॉरेनर क्लाइंट होते हैं जो, वो उनकी एक जिज्ञासा होती है, देखते ही कि अरे ये क्या है, तो उनको लगता है कि यार थोड़ा रुक के फ़ोटो खींच ली जाए। तो मेरे क्लाइंट ने मुझे भी बोला कि ये क्या है, वो मैंने बताया मंदिर है वैसे। तो बोले कि पाँच मिनट रुक लेते, थोड़ा फ़ोटो खींच लेते। खींच लो भाई, क्या दिक्कत है हमें। तो वो अंग्रेज फ़ोटो खींच रहे थे और मैं नीचे ही खड़ा था, बस थी, तो मैं और जो मेरे साथ में ड्राइवर भाई था वो हम दोनों खड़े थे। तो एक व्यक्ति आया मेरे पास जो अपने आप को पंडित बता रहा था। अब वो है या नहीं ये मुझे नहीं पता, मैं नहीं जानता उसको। तो वो बताया उसने और मेरे को अपना कार्ड दिया। कार्ड दिया कि बोला कि आप हमारे यहाँ पे लेके आओ, हमारी ये फला फला गौशाला है, आप इन अंग्रेज़ों से हमें चंदा दिलवाओ, दान दिलाओ, हम आपको फिफ्टी परसेंट देंगे कमीशन। यानी कि आप देखो दान के पैसे भी, भी फिफ्टी परसेंट, मतलब उनको लगता है कि भाई गोरी चमड़ी है, अंग्रेज है, मोटा पैसा डॉलर में पैसा आएगा और हम आपको फिफ्टी परसेंट। मतलब मेरे को उस समय बड़ा झटका लगा, शौक लगा कि यार गाय के नाम पर दान लेके आप उसमें से कमीशन ऑफर कर रहे हो, कमीशन खा रहे हो, तो इसका मतलब ये धंधा कहीं ना कहीं चल रहा है, तभी उस बंदे को या मेरे जैसे कई लोग करते होंगे कमीशन उसमें से, चंदे में से लेते होंगे, दान में से, तभी तो उस बंदे ने ऑफर किया है, लालच तभी दिया है। तो वो कर कौन रहा? हम में से ही कर रहे, हम अपने आप को सनातनी कहते हैं और हम इस प्रकार से कर रहे हैं। तो हमें ये चेक करने की जरूरत है, अपने स्वविवेक से बंदों को परखे, संस्था को परखे, ट्रस्ट को परखे, मंदिर को परखे, कथावाचकों को परखे। आजकल क्या है कि सबका असली चेहरा ज़्यादा दिनों तक छुपा नहीं रह सकता, वो सामने आता ही आता है। तो उस प्रकार से आप चेक करें और अपना दान वास्तव में गौ माता के लिए आप पाँच रुपये भी निकाल लो, दस रुपये भी निकाल लो, अपना दान सही जगह पे जाना चाहिए। इस प्रकार से आप मदद करें। धन्यवाद मित्रों, जय गौ माता, राम राम।